Hello everyone, good morning to all. This is Ashutosh Kumar. I welcome you on my YouTube tutorial channel ASHUTOSH SIR. तो आज की इस ऑनलाइन क्लास में हम लोग उस एपिसोड को कंटिन्यू करेंगे जिसका पार्ट वन और पार्ट टू हम लोग पढ़ चुके हैं। तो आज हम पार्ट थर्ड यानी कि लास्ट एपिसोड देख रहे हैं और इसमें हम स्टोरी को आज कंप्लीट करेंगे। स्टोरी काफ़ी लंबी थी, इस वजह से इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया, जिससे आसानी हो आपको स्टोरी समझने में भी और उसके क्वेश्चंस जो रिलेटेड हैं उसका आंसर करने में भी। तो चलिए इसे कंटिन्यू करते हैं। लास्ट टाइम हम लोगों ने एक वर्ड पढ़ा था स्पाइरल्स ऑफ, और वहाँ इसको वर्ड छोड़ा था स्पाइरल ऑफ के बाद बैंगल्स। तो यहाँ पर स्पाइरल ऑफ बैंगल्स था, यानी कि चूड़ियों का गट्ठर जो छल्ला बनाकर गोल गोल रखते हैं, कुंडली बनाकर, वो वहाँ पड़ी रहती थी हर एक जगह पर फिरोज़ाबाद के। इससे जुड़े हुए दोनों फर्स्ट और सेकंड पार्ट को आप ज़रूर देख लें, जिससे आपको स्टोरी पूरी अच्छे समझ में आ जाए। और इसके रिलेटेड क्वेश्चन आंसर के लिए आप jobnoteslab.in, जिसे आप डिस्क्रिप्शन में भी पा सकते हैं वीडियो के, वहाँ से आप उसे फॉलो करके पहुँच सकते हैं, वहाँ से देख सकते हैं। तो चलिए आगे समझते हैं इसे कि यहाँ पर जब चूड़ियों के जो लच्छे थे, गुच्छे थे, वो हर जगह पर आपको फिरोज़ाबाद में देखने को मिल सकते हैं। और किस किस प्रकार के, सनी गोल्ड यानी सूर्य जैसा चमकने वाला एक सोन स्वर्ण तरीके का कलर, पैडी ग्रीन धान वाला जो हरापन होता है उसका कलर का चूड़ियाँ, रॉयल ब्लू कलर की चूड़ियाँ, पिंक और purple, every colour born out of the seven colour. जितने भी कलर की वहाँ चूड़ियाँ आप देख सकते हैं वो सब के सब उन्हीं सात रंगों से निकल कर बनी हैं ऑफ द रेनबो, जो रेनबो में पाई जाती हैं, यानी कि जो इंद्रधनुष के रंगों में पाई जाते हैं सात कलर, उन्हीं से ये बने हुए सातों कलर। सात के अलावा सात सौ प्रकार के कलर बनाए जा सकते हैं, यानी हज़ारों प्रकार के कलर वहाँ बनते थे। Lie in the mounds of the unkept yard, जितनी भी चूड़ियों के लच्छे थे वो उस जगह पर आपको आंगन में पड़े हुए दिख सकते हैं जो अनकेप्ट था, यानी बेतरतीब तरीके से उटपटांग ऐसे। जैसे आप देखते हो कहीं पर गोडाउन होता है तो गोडाउन में कोई चीज़ सेट करके नहीं रखी जाती ज़्यादातर, यानी हर जगह ऐसा नहीं होता है, बट ज़्यादातर क्या होता है कि कमरे में जैसे ढेर लगाना है कोई चीज़ का तो दाएं बाएं ऊपर नीचे करके रखते चले गए बेतरतीब, तो उसको अनकेप्ट बोलते हैं। And are piled on four wheeled handcraft, और ज़्यादातर वहाँ पर जगह जगह पर कहीं कहीं पर ठेला थे, जो चार पहियों वाला ठेला होता है उस ठेले पर हैंडक्राफ्ट जो था, व्हील था, व्हील्ड यानी फोर व्हील्ड वाला हैंडक्राफ्ट ठेला जिसे बोलते हैं हिंदी में, उस पर वो रखी हुई थी चूड़ियाँ। तो चूड़ियाँ बेचने के लिए ज़्यादातर वो काम आती थी, इस तरीके के ठेले का काम करते थे। And pushed by the young man along the narrow lanes of the shanty towns, उस गंदी गलियों में, गरीब बस्ती वाली गलियों में यह ठेला लेकर लोग बेचने के लिए वहाँ निकलते थे। शैंटी का मतलब यहाँ पे है उन तंग गलियाँ जो गरीबों की थी, गरीब बस्तियों वाली गलियाँ, वहाँ पर ये ठेले पर चूड़ियाँ बेचने के लिए निकला करते थे। And in the dark hutments और वहाँ पर जो अंधेरे जगह जगह पर अस्थायी मकान बने थे, यानी कि कई कई जगह पर ऐसा होता है कि जहाँ पतली पतली गलियाँ मौजूद हैं, उन घरों में वहाँ पर अंधेरा रहता है, वहाँ तक सूर्य की रोशनी तक नहीं पहुँच पाती, ऐसी जगह पर ये चूड़ी बेचने के लिए जाया करते थे। And next to line lines of flames of flickering oil lamp, हर एक दूसरे घर में दिन के समय में भी क्या है, दिए जलाए जाते थे। फ्लिकरिंग, वहाँ पर दिए जलाते थे, फ्लेम्स जो छोटे छोटे डेबरी जिसे बोलते हैं, ऑयल लैम्प्स, वो जलाते थे, तेल के दिए। सिट बॉयज़ एंड गर्ल्स, बच्चे लड़के लड़कियाँ वहाँ पर बैठे हुए नज़र आ जाते थे वहाँ पे, दियर फादर्स एंड मदर्स, अपने माता पिता के साथ में। And welding pieces of the coloured glass into the circle of bangles, और जो कलर था ग्लास का, जो कलर्ड ग्लास होता था यानी शीशा, उसको वेल्डिंग करते हुए अपने माता पिता के साथ नज़र आ जाते थे ऐसे। दियर आइज, उनकी आँखें जो थी, are more adjusted to the dark than the light outside. उन्हें वास्तव में जब बाहर उजाला होता था और घर में अंधेरा है तो दिए के सामने उन्हें अपनी आँखों की रोशनी को और जोर लगाना पड़ता था किसी चीज़ को देखने के लिए। आपने नोटिस किया होगा कि गर्मियों में जब आप धूप में बाहर निकलते हैं तो आपकी ऑटोमेटिक आँखें छोटी हो जाती हैं, ज़रा ज़रा सी बंद हो जाती हैं। छोटी का मतलब आप उसमें खुली आँखें नहीं देख पाते हैं, ऑटोमेटिकली छोटी हो जाती हैं। लेकिन जैसे आप अंधेरे में जाते हैं तो अपने आप आँखें बड़ी बड़ी हो जाती हैं। तो ये अकोमोडेशन का प्रोसेस होता है जिसे आप स्वयं अपने आप करते हैं आँखों की रोशनी को एडजस्ट करने के लिए जगह के अकॉर्डिंग। तो दैट इज़ वाई, ऐसा इसलिए होता था कि they often end up losing their the eyesight often before they become adults. जैसे जैसे वो बड़े हो रहे थे वैसे वैसे उनकी आँखों की रोशनी लॉजिंग कम हो रही थी, इसी वजह से उन्हें इतना प्रयास करना पड़ता था किसी चीज़ को देखने के लिए। उन्हीं लड़कियों में एक लड़की थी सविता, जिसका नाम था, a young girl in the drab pink dress. उसने एक जो है ड्रैब बड़ी तड़क भड़क वाली कलर की एक जो उसने कलर कपड़े पहन रखे थे, पिंक ड्रेस पहन रखी थी। Sits alongside of the elderly women, एक बूढ़ी औरत के पास में वो बैठी हुई थी। And soldering the pieces of glass, और जो ग्लास के यानी शीशे के टुकड़े थे जिनसे चूड़ी बनाई जानी थी उसको सोल्डिंग कर रही थी, यानी जोड़ रही थी आपस में। एज हर हस्बैंड, जैसे उसके जो, हर हैंड्स, उसके जो हाथ थे, move mechanically like the tongues of the machine, उसके हाथ जो है एकदम ऐसे घूम रहे थे जैसे एक मशीन के, मैकेनिकली मतलब एक टेक्निक उसके पास थी स्पीड से हाथ जोड़ने की। तो आप जब भी अक्सर करके देखोगे किसी मैकेनिक को, यानी कोई भी ऐसा बंदा जो काम में धुरंधर हो, जैसे कोई कढ़ाई करने वाला है, जैसे कोई मोमोज बनाने वाला है, कोई पराठे बनाने वाला है, तो उसके हाथ इतनी स्पीड से चलते हैं कि आप समझ नहीं पाते हैं कब तक उसका काम कितनी जल्दी हो जाता है। तो ये चीज़ें, जैसे बाल काटने वाले नाई के हाथ चलते हैं कैंची पर, तो इस तरीके की चीज़ें वहाँ पर ये लोग कर लेते थे। तो यहाँ पर ये लड़कियाँ जो थीं, जब शीशे के ग्लास को वहाँ जोड़कर चूड़ी बनाती थीं तो उनका हाथ बहुत स्पीड से चलता था और आसानी से वो काम जल्दी जल्दी कर लेती थी। आई वंडर, मुझे बड़ा आश्चर्य हो रहा था ये सब चीज़ देख के कि she knows the sanctity of the bangles, कि उसे उस चूड़ियों की जो पवित्रता थी, सैंक्टिटी मतलब मतलब होता है पवित्रता। तो चूड़ियाँ हमारे देश में दरअसल पवित्र मानी जाती हैं और इसका अर्थ होता है सुहागन के हाथों में होना, यानी सुहाग का एक पर्याय है हमारे देश में, इसलिए यहाँ पर इसको पवित्र माना जाता है। तो वहाँ पर उसकी इस, इस पवित्रता को उसे ये मालूम था। शी हेल्प मेक, इसीलिए वो इसको बनाने में मदद लोगों की करती थी। It symbolise an Indian women is suhags. आगे देखिए बताया भी गया है कि यह भारतीय महिलाओं के लिए सुहाग का प्रतीक है। एंड ऑस्पिशियसनेस, और इसकी जो एक शुभंतता है, यानी इसका जो पवित्र है, एक शुभ माना जाता है इन मैरिज, शादी के समय में। It will dawn on on her suddenly one day, वास्तव में कहीं ना कहीं उसके लिए अचानक से किसी दिन उसके लिए भी ये होगा कि her head draped with the red veil, कि जब उसके चेहरे पर, सर पर उसके एक लाल रंग का घूंघट पड़ेगा। Her hands dyed with red henna, उसके जब हाथों को लाल मेहंदी से रंगा जाएगा, यानी मेहंदी उसके हाथों में लगेगी। एंड रेड बैंगल्स, तब ये लाल चूड़ियाँ भी उसके पहनाई जाएंगी। Rolled on to her wrist, तो उसके कलाई में ये लाल चूड़ियाँ भी पहनाई जाएंगी। तो ये सुहाग का एक प्रतीक है, इसलिए ऐसे। She will then become a bride, और तब वह एक दुल्हन के रूप में बन जाएगी। लाइक द ओल्ड वुमेन, उस बूढ़ी औरत की तरह, बिसाइड हर, जो उसके पास में बैठी थी, who become one many years ago, जो कई वर्षों पहले, कई साल पहले एक ऐसी सुहागन बनी होगी। She still has bangles on her wrist, उसके कलाई में अभी, रिस्ट का मतलब कलाई, उसके कलाई में अभी चूड़ियाँ पड़ी हुई थी, एक दो चूड़ियाँ पड़ी हुई थी। But no light in her eyes, लेकिन उसके आंखों में उससे कोई खुशी नहीं थी, क्योंकि उसने ऐसे ही पहन रखा था। और वो बूढ़ी औरत जो बोलती भी कि एक वक्त से बाहर खाना भी नहीं खाया, तो वो हिंदी में बोलती कि वो एक वक्त से बाहर खाना भी नहीं खाया। ही सेज, वह तुरंत बोलती in a voice of drained of joy, एक ऐसे आवाज़ में बोलती है जैसे उसकी खुशियाँ सब उड़ चुकी हैं, सूख चुका है मन से, उसके उल्लास खुशी सब कुछ खत्म हो चुका है, यानी उदासी भरे स्वर से, ड्रेन का मतलब यहाँ पे उदासी भरे स्वर से उसने बात कही। She has not enjoyed even one full meal in her entire life time, उसने आज तक एक वक्त का खाना भर पेट भी नहीं खाया। तो जो गरीब परिवार होते हैं, अत्यंत गरीब परिवार, वहाँ पर कुछ स्थिति ऐसी होती है कि उनके लिए एक टाइम का खाना भी नसीब होना बड़ा ही मतलब एक कठिन कार्य है उनके लिए, ये दुखदाई हो जाता है। इस तरीके की वहाँ चीज़ें अक्सर देखने को मिल जाती हैं। दैट्स वाई, इस ऐसा इसलिए, that's what she has repeated, इसीलिए ऐसा है कि वहाँ पर वह इस तरीके की चीज़ें वो फरमाइश करती थी, ज़्यादातर ये करती थी। शी हैज़ रिपीट, वह ऐसे फंसे हुए जगह पर थी, ऐसे मूल जगह पर रहती थी वो, इसलिए ऐसा था। हर हस्बैंड, उसके जो पति थे, एन ओल्ड मैन, वह बूढ़े हो चुके थे। आ फ्लोइंग ब्रीड, उनकी बढ़ती हुई दाढ़ी बहुत तेज़ी से बढ़ रही थी दाढ़ी, यानी दाढ़ी कटवाने तक का उनके पास पैसा नहीं था, जब खाने का नहीं था तो दाढ़ी कटवाने तक के पैसे नहीं थे, ऐसी स्थिति हुई थी। वो कहते हैं कि I know nothing except bangles, मैं तो कुछ जानता भी नहीं हूँ सिवाय चूड़ियों के, यानी मेरे एक ही काम आता है चूड़ियाँ बनाना, इसके अतिरिक्त मुझे कोई काम नहीं आता है।
All I have done is make a house for the family to live. मैंने अपने जीवन में केवल इतना काम किया है कि एक केवल घर बना पाया अपने परिवार के रहने के लिए। हियरिंग हिम, उनको सुनते ही, one wonders if he has achieved what many have failed in their life time. तो उनको सुनते ही तुरंत ही ये कहती कि आश्चर्य होता है कि अपने जीवन में एक आदमी असफल हो जाता है कुछ चीज़ें पाने के लिए, कम से कम मैंने उनका घर तो बना दिया। He has a roof over his head, कि तुरंत ही उसके लिए इशारा करते हुए कहते हैं एक दूसरे व्यक्ति कि कम से कम अपने सर पे छत तो उसने पा ली, यानी अपने जीवन भर उसने भले भर पेट खाना नहीं पाया, भले उसने अपनी सुख सुविधाओं को जो है एंजॉय नहीं किया, लेकिन कम से कम इतना तो किया कि अपने सर पे छत तो आखिरकार उसने बना ही ली इतना कमा कर। The cry of not having money, वास्तव में उनके लिए दुख का कारण यह नहीं था कि उनके पास पैसा नहीं है, यानी कोई चीज़ खरीदने के लिए। Do anything except except carry on his business making of bangles. वास्तव में उनके लिए दुख का कारण यह था कि किसी भी तरह उनका व्यवसाय कंटिन्यूसली ऐसे चलता रहे। Not even enough to eat, खाने के लिए पर्याप्त मिलता भी नहीं। रिंग्स इन एवरी होम, और ये हर एक घर में इस तरीके का होता था, यानी ये हर एक घर की कहानी थी। The young man echo the lament, जो वहाँ पे जितने भी यंग आने वाली पीढ़ी होती थी वो अपने पुराने जितने भी एल्डर्स होते थे, अपने पूर्वज, उनके ही कार्यों को दोहराना पड़ता था, उनके ही दुखों को भी एक तरीके से दोहराना पड़ता था। लैमेंट का मतलब दुख होता है, यहाँ इको का मतलब है दोहराव। तो उन्हें अपने पूर्वजों द्वारा दिए गए कार्य को ही करना होता था। Little has moved with time, जो छोटे बच्चे थे धीरे धीरे समय के साथ वो मूव करने लगे, यानी वो शहर जाने लगे, दूसरी जगह जाकर काम करने लगे, दूसरा व्यवसाय पकड़ने लगे, लेकिन जो पीढ़ी दर पीढ़ी चला आ रहा व्यवसाय है इतनी आसानी से ख़त्म भी नहीं होता है। इट सीम्स उनके लिए बिल्कुल ऐसा लग रहा था इन फिरोजाबाद, फिरोजाबाद शहर में years of mind numbing toil have killed और the initiative and the ability of dream. वास्तव में ये उनके लिए एक माइंड नबिंग था, मस्तिष्क को बिल्कुल स्तब्ध कर देने वाला। जब कोई भी व्यक्ति अत्यंत दुखी होता है तो उसके सोचने समझने की शक्ति भी क्षीण हो जाती है, यानी वो सोचने समझने की अवस्था में भी नहीं रहता है, नए फैसले नहीं कर पाता है और उसकी मेहनत खत्म हो जाती है। सिर्फ केवल मेहनत करने में इस चीज़ में व्यस्त रहती है कि उसे ज़िंदा रहना है, और उसके जो अपने इनिशिएटिव होते हैं, मन में एक ऐसे प्लान कि मुझे भविष्य में ये करना है, इस तरीके की चीज़ें करनी है, वो सब खत्म हो जाते हैं, चाहे स्वप्न हो और चाहे वो योग्यता हो। Why not organise yourself into the cooperative. उसने तुरंत ही सलाह देते हुए उनसे कहा कि आप लोग एक कोई भी ऐसा व्यवसायी परिवार अपने आप को क्यों नहीं बनाते, यानी सब लोग अपने आप को ऐसे ऑर्गेनाइज करिए खुद से कि आप एक अपने आप को व्यवसायी परिवार बनाइए। I asked the group of young man, वहाँ पर जो छोटे छोटे बच्चे बैठे थे उन सबसे मैंने लड़कों से ये बात कहा, who have fallen into the vicious of the circle middle man who trapped their the fathers and forefathers.
जो उन लोगों से घिरा हुआ बैठा था जितने भी वहाँ पर दुखी लोग थे, यानी सबके सब दुखी थे। जो मजदूर वर्ग होता है, देखिए किसी न किसी प्रकार से उसके पास दुख होता है, कहीं कर्जा है, कहीं खाने को नहीं है, कहीं घर में चीज़ें मौजूद नहीं है, उन सब चीज़ के लिए। तो वो जो दुखी लोग मौजूद थे, सर्कल बनाए, गोला बना के बैठे बैठे थे, मिडिल मैन, उनमें से एक वहीं पर मध्यस्थ व्यक्ति था, यानी सेंटर में एक व्यक्ति बैठा था जिनका हेड नज़र आ रहा था। Who trapped their fathers and forefathers, जिसने उनके सब माता पिता के साथ भी काम किया था, यानी उनके साथ वो कार्य कर चुका था। Even if we get organised, क्या उसने तुरंत ही जवाब दिया कि यदि हम सब संगठित हो भी जाएं तो we are the ones who will be holded up. आगे बताता है कि यदि हम संगठित हो भी जाएं तो हम सब वही होंगे कि जो केवल holded up with their the police, कि हमें कहीं ना कहीं पुलिस द्वारा उठा लिया जाएगा, यानी अगर हम संगठित होकर कोई काम दूसरा करेंगे तो, तो हम नहीं हो पाते हैं। क्यों? क्योंकि पुलिस द्वारा उठा लिया जाता है, लोग हमें पीटते हैं, beaten and dragged to the jail for doing something illegal, कि हमें किसी न किसी ऐसे ही कार्य करने के लिए जो कानून विरुद्ध है उसके लिए हमें उठाकर जेल में डाल दिया जाता है। यानी गरीबों के साथ कोई एक समस्या नहीं है, असंख्य प्रकार की समस्याएं और भी हैं। दे से वे आगे कहते हैं कि there is no leader among them, कि हमारे बीच ऐसा कोई भी नेता नहीं है, कोई भी अगुवाई करने वाला नहीं है जो इन कामों को हमारे साथ कर सके। No one who could help them, कोई भी उनकी मदद करने वाला भी नहीं है। सी थिंग्स, जो चीज़ों को देख सके डिफरेंटली, कुछ अलग प्रकार से, यानी एक इनोवेटिव सोच रखने वाला, नई चीज़ों को वहाँ पे जन्म देने वाला कोई भी नहीं था। कारण यही था कि सबकी जो दिन भर की ताकत होती थी वो सब इसी में व्यस्त होती थी, किसी न किसी तरह उन्हें दिन भर चूड़ियाँ बनाना है और बेचकर उससे अपना जीवन यापन करना है। Their fathers are as tired as they are, उनके माता पिता जितने भी थे, पिता थे, वो इतना थक चुके थे जैसा वो हो सकते थे, यानी थकने का मतलब यहाँ पे बूढ़े हो चुके थे। They talk endlessly in the spiral that moves from the poverty to the apathy to greed and to the injustice. वास्तव में वहाँ जो ये स्थिति हो रही थी, इस तरीके की स्थिति हो रही थी कि उन्हें अनंत समय तक यह कुंडली मारकर बैठे रहना है, स्पाइरल यानी चारों तरफ गोला बना के बैठे रहना है, और उनका जीवन भी इसी चीज़ के आसपास घूमता रहेगा जो चूड़ियाँ बनाने का व्यवसाय है। एंड अपैथी टू ग्रीड, वास्तव में उदासी से सिर्फ लालच की तरफ बढ़ सकता है और जो एक अन्याय को जन्म देगा और कुछ भी नहीं होगा इनके जीवन में। यानी सिर्फ इतना चल रहा था कि गरीबी से अगर उभरना भी चाहेंगे, संगठित हो भी जाएंगे, तो कुछ नया कार्य इनके पास क्या होगा, क्या कर सकेंगे सिवाय चूड़ी बनाने के। इसके अलावा चोरी करेंगे, कुछ और उटपटांग के काम करेंगे जो इलीगल होगा, तो इससे अच्छा चूड़ी बनाई जाए, ये ऐसा सोचते थे। लिसनिंग टू देम, उनको सुनते हुए आई सी, मैं समझ गई कि टू डिस्टिंक्ट वर्ड्स, दो मुख्य चीज़ें मुझे समझ में आ गई जो उन परिवारों में एक व्याप्त थी।
और सबसे मुख्य तो चीज़ थी caught in the web of the poverty. पहला ये था कि उसमें से जो परिवार था वो पूरी तरह से गरीबी से जकड़ा हुआ था, यानी वो अत्यंत गरीब थे कि कुछ नया तो वो सोच नहीं सकते थे। And burdened by the stigma of caste, और वो उस जाति से संबंधित रखते थे, उससे संबंधित थे जो उन्हें बांधे रखी थी, यानी अपने साथ जोड़े थी स्टिग्मा, तो उससे वो निकल कर बाहर नहीं आ सकते थे, विच दे आर बॉन्ड, जिसमें उन्होंने जन्म लिया है। तो कई लोगों के साथ ये होता है कि जब वो किसी जाति विशेष में जन्म लेते हैं तो हमारे समाज की ये व्यवस्था है कि उन्हें उस जाति से बाहर निकलने की अनुमति ही नहीं होती। अगर वो दूसरा कार्य करना चाहेंगे तो उन्हें लोग वो काम करने ही नहीं देंगे। विच दे आर बॉन्ड, जहाँ वो जन्म लेते हैं। द अदर, दूसरा था अ वेशियस सर्कल, उनका जो दुखी समूह था, गोला था। द शंकुर्स, वहाँ पे जो साहूकार्स थे, यानी कि जितने भी उनको पैसा देने वाले लोग थे, शाहूकार, वो साहूकार जो लोग उनको पैसा उधार देते थे तो उसके माध्यम से वो बंध जाते थे कि उन्हें उनके अधीन रहकर काम करना पड़ता था। मिडिल मैन, उनके जो बीच बिचौलिया थे, पुलिस मैन, वहाँ पर जो पुलिस वाले थे, इन सब के अधीन रहना पड़ता था। And keepers of the law, और कानून का पालन कराने वाले लोग थे। द ब्यूरोक्रेट्स, जो बड़े बड़े वहाँ पर जो अधिकारी आते थे, ब्यूरोक्रेट, सरकारी व्यक्ति आते थे, पॉलिटिशियंस और जो नेता लोग थे। तो गरीबों का उपयोग दरअसल कहीं ना कहीं इन सब के बीच में किया जाता है। आप अपने आसपास नोटिस करेंगे तो हर एक गरीब का फ़ायदा यही लोग उठाते हैं। कहीं पे बिचौलिया, कहीं पे शाहूकार, कहीं पे पुलिस वाले, तो कहीं पे जो कानून के रखवाले हैं, कहीं पे अधिकारी लोग गरीबों का फ़ायदा उठाते हैं, तो कहीं नेता जो सबसे ज़्यादा गरीबों का फ़ायदा उठाते हैं। Together they have imposed the baggage on the children. वास्तव में जिन्होंने अपने भार को, उन सब चीज़ों को उनके ऊपर ढो रखा था, डाल रखा था, जिसकी वजह से वो उससे बाहर नहीं निकल सकते थे। And he can not put down, उन्हें वह बाहर वहाँ से निकलने देगा भी नहीं। बिफोर ही इज़ अवेयर, जब तक वो इस चीज़ों से कहीं ज़्यादा अवेयर नहीं होते, जब तक ऐसा नहीं होता, he accept it's the naturally as naturally as his fathers, तो उन्हें स्वयं रूप से इसे ऐसे ही स्वीकार करना है जैसे उनके माता पिता ने अब तक स्वीकार किया, यानी उनके लिए यह एक तरीके से नियति बन चुकी थी। Do to do anything else would mean to dare, कुछ भी दूसरा कार्य करना, उसका सीधा सा अर्थ था उसके अंदर उनके साहस होना चाहिए उस कार्य को करने के लिए। And daring is not a part of his growing up, और डेयरिंग इस बात का प्रमाण नहीं है कि वो बड़े हो रहे हैं इससे वो साहसी हो जाएंगे। व्हेन आई सेंस, जब मैंने यह महसूस किया कि a flash, flash of it the it in Mukesh I am cheered, कि जब मैंने उस मुकेश की आंखों में यह चीज़ देखी, एक सपना देखा कि मोटर मैकेनिक वो बनना चाहता है, तो मुझे ये प्रसन्नता दिया कि I want to be a motor mechanic, कि मैं मोटर मैकेनिक बनना चाहता हूँ। उसके आंखों में ये देखकर प्रसन्नता नजर आई। ही रिपीट्स, उसने दोबारा से ये बात कही। And he will go to the garage and learn, और उसने तुरंत ही बताया कि मैं गैरेज, जो गाड़ी बनाने वाली जगह है, मरम्मत करने वाली, वहाँ मैं जाऊँगा और इस चीज़ को सीखूंगा। But the garage is long way from his home, लेकिन गैरेज भी उसके घर से काफ़ी दूरी पे था। आई विल वॉक, मैं पैदल चल के जाऊँगा। ही इंसिस्टेड, उसने तुरंत ही कहा कि मैं जाऊँगा, मेरे अंदर इच्छा है उस काम को करने की, इसलिए मैं जाऊँगा उस जगह पैदल। And do you also dream of the flying a plane, तभी मैंने उससे प्रश्न किया कि क्या तुम प्लेन उड़ाने का सपना रखते हो?
ही सडनली साइलेंट, वह अचानक से चुप हो गया। नो, उसने तुरंत ही कहा नहीं। He says staring at the ground, ज़मीन पर घूर घूर कर वो देखता रहा उदासी पूर्वक और तुरंत ही बोला नहीं, ये काम तो मुझे नहीं करना है। इन हिज स्मॉल मरमर, बुदबुदाते हुए उसने हल्के से, मरमरिंग का मतलब बुदबुदाते हुए उसने कहा कि there is an the embarrassment, यह मेरे लिए एक अन्यायपूर्ण बात है, यानी एक मेरे लिए ख़राब बात है। That has not yet turn into the regret, कि जिसके व-, कारण वह अपने आप को दुख का और कारण नहीं अपने आप बढ़ाना चाहता है। कारण यह नहीं था कि वह प्लेन उड़ाना नहीं चाहता, कारण यह था कि वह अत्यंत गरीब था। मोटर मैकेनिक तो वो आसानी से बन सकता है, लेकिन प्लेन उड़ाने वाले बनने के लिए बहुत ही मेहनत थी, वो इसके लिए एक बड़ा स्वप्न था। He is concern to dream of the cars, वास्तव में उसके मन में सिर्फ एक स्वप्न था कार से जुड़ी हुई चीज़ों को करने का। ही सीज हर्टलिंग टाउन, वह दरअसल उस शहर में यह देखना चाहता था कि जो शहरें, कारें जो हैं एक राज्य में उस जगह पर शहर में खतरा पैदा कर रही हैं। हर्टलिंग का मतलब होता है खतरा पैदा करने, डाउन द स्ट्रीट, सड़कों पर चलते हुए, हिज ओन टाउन, उनके शहरों में। Few airplanes fly over the Firozabad, लेकिन सड़कों पर कारें तो मौजूद थीं, एरोप्लेन्स तो बहुत नाम मात्र के उस जगह पर वहाँ दिखाई देते थे। तो उसे लगता था कि अगर मैं कार बनाने वाले व्यवसाय में जाऊँगा तो वो मेरे लिए आसान होगा, मैं उस चीज़ों को कर सकता हूँ। तो यह वो सोचता था। तो ये थी कहानी उन स्लम में रहने वाले बच्चों की, उन गरीब बच्चों की जिनके पास में सुविधाओं का अभाव हमेशा रहता है। ऐसे ही इन चीज़ों के बारे में जो डिस्क्रिप्शन है वो यही चीज़ें हैं जो बचपन, बचपना बच्चों से छीन लेती हैं। जो बच्चे कुछ अच्छा कार्य कर सकते हैं, कुछ पढ़ लिख कर बड़ा बन सकते हैं, उनका बचपना वो छीन लेती है। आप सब में भी बहुत से ऐसे बच्चे होंगे जो इन पैंडेमिक की वजह से, लॉकडाउन की वजह से या बहुत से इन महामारी की वजह से पढ़ाई छोड़नी पड़ गई होगी कुछ बच्चों को, कुछ के घर की स्थिति विकट हो गई होगी जिन्हें कुछ काम पकड़ना पड़ गया होगा, करना पड़ गया होगा। लेकिन अपने अंदर एक सपना पाल के फिर भी रखिए, इन चीज़ों को करने की कोशिश, आप जो अपना सपना देखते हैं उनको करने की कोशिश हमेशा करते रहिए, उससे अपना बचपना खोने मत दीजिए। धीरे धीरे चीज़ों को सीखिए, समझिए समाज को और आगे बढ़ने का प्रयास करते रहिए। ये थी कहानी इन बच्चों की, तो आप भी उससे कुछ सीख सकते हैं। अब इसमें कुछ क्वेश्चंस हैं जिनका आंसर इन्हीं कहानियों में छुपा हुआ है, इसके आंसर करने की कोशिश करें। पहला है, what makes the city of Firozabad famous? Firoza, Firozabad शहर वास्तव में किस वजह से, किस कारण से प्रसिद्ध था, सबसे पहले आपको ये बताना है। दूसरा, mention the hazard of working in the glass bangle industry. जो चूड़ियाँ बनाने की फैक्ट्रियाँ थीं उनमें हैजार्ड, नुकसान क्या था, क्या चीज़ें ऐसी होती थी जो नुकसान था लोगों के जीवन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how is Mukesh attitude to his situation different from that of his family? कि मुकेश की जो स्थिति थी, परिस्थितियाँ कैसे अलग थीं उनके परिवार से, जो उसका परिवार का सिचुएशन था, परिस्थितियाँ थीं। तो इन प्रश्नों का उत्तर इस कहानी के साथ जुड़ा हुआ है, इसको आसानी से आप आंसर कर सकते हैं और अगर आंसर आपको मिल जाएगा तो कमेंट्स के थ्रू मुझे ज़रूर बताएँ। एक ऐसे ही नई स्टोरी और नए लेक्चर के साथ नेक्स्ट ई लर्निंग सेशन में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए stay happy, stay safe and keep watching ASHUTOSH SIR channel.